अब जानते हैं क्यूंकि हमारे यहां पर कश्मीर में जैसे हर जगह पे उतसे मुबारक मनाए जाते हैं और अलहमदलिल्ला आज पीरे दस्तगीर का उसलाजम दस्तगीर का और सिपारक मनाया जाएगा और यहां पे जो इंतजामात हैं क्यूंकि सबी डूंडते हैं क्या हम कब खाने यार पहुंचें क्यूंकि सबसे बढ़ा हूं और देखूं कोई खामी नहों जैसे अभी आपने कि मैं ये भी देखती हूं कि मेरी बहने किस पे नमाज पड़ेंगी क्या उनके लिए सही इंतजामात हैं अगर मोसम सही रहा तो बहने यहां पे क्यूंकि अभी हमारा नूर खाना यहां पे तयार नहीं है नूर खाना तयार हो जाएगा इंशाललो हो रहमान क्यूंकि हमारे tenders out हो गए हैं अब वो भी बन जाएगा और यहां पे जितनी भी facilities होनी चाहिए एक दरगाह में हम कोशिश कर रहे हैं हमारा मकसद है कि अब जो जियारतों पे जाहरी उन्हों का जो भी हमारे यहां पे आता है पैसा वो हम दरगाहों पे खर्च करें ताकि इनको भी लगे जो हमारा पैसा है वो कहीं काम पे आता है हमने यही फैसला किया है जो दस्तगीर सहब में नजरो नियाज आता है वो यहीं पे खर्च हो जाएगा यहीं के development पे खर्च हो जाएगा और हमारा मकसद है कि वाकफ के जरिये से जो आज तक काम नहीं हुई हैं होए हैं तो वो अगर हमें पैसा जादा मिलेगा इंशाललह हो ताला अभी है accountable हो गया है वक्त तो उसमें हम जैसे हमारी नादार बहने हैं हमारी विडियोज हैं हमारी ऐसी बेटियां हैं जिनकी शादियां नहीं हो पाती है वक्त पे तो हमारा मकसद है कि जो हमारा अगला प्रोजेक्ट होगा इन्शाललह ताला रब ने चाहा तो वो हमारा होगा आज यही है कि अल्लह करे कि हम यह उर्स मुबारक सही तरीके से मनाएं और रब की महरबानियां भी रहे और गौसलाजम की नज़र भी रहे हम पर क्यूंके हमारी जो उमीदे हैं और जो हमारा अकीदा है खासकर हम सबुं का हम सब कश्मीरियों का अकीदा है कि हम पे नजरे गौसलाजम यहां दस्तगीर है और हम पे महरबानी अल्ला करेगा तेखी वो तो रही नहीं और अलहमदलिल्ला जहां पर कोशिश रहती है खोता ही हो सकती है लेकिन उसमें आपकी राई में या आपके नियत में खोट नहो कि खोता ही होता ही हर एक इनसान से क्योंकि इनसान बशर है अभी खामिया रह सकती है लेकिन जान बूच कर कोई खामी नहीं रहेगी यह आहाम वादा कर कर दो झाल है लेकिन जान बशर दित करक क्योंकि वाके लेकिन रहें लेकिन शर फगामिया।